कांग्रेस की आसन्न हार निकट देखकर इंग्लिश मीडिया बौखला गई है। इंग्लिश के बड़े बड़े पत्रकार इस कदर नीच और सड़क छाप हरकत कर रहे हैं कि देखकर आश्चर्य होता है कि क्या ये सचमुच जर्नलिस्ट हैं। Arnab Goswami रिपब्लिक को लेकर जो लेकर आए हैं, हिंदी में भी और अब अंग्रेजी में तो था ही उनका, Arnab Goswami के खिलाफ सारे जर्नलिस्ट एक साथ निकल पड़े हैं। Arnab Goswami के खिलाफ ममता बनर्जी ने केस दर्ज कराया है। Arnab Goswami के खिलाफ कांग्रेस के सांसद शशि थरूर ने अदालत में शिकायत दर्ज कराई और अदालत ने, दिल्ली की एक अदालत ने दिल्ली पुलिस को कहा कि Arnab Goswami के खिलाफ मामला एफआईआर दर्ज किया जाए। किस लिए? इसलिए कि शशि थरूर पर जो आरोप था कि उन्होंने अपनी पत्नी सुनंदा पुष्कर की हत्या कराई है, उस खबर को रिपब्लिक ने, Arnab Goswami ने एक्सपोज कर दिया। थरूर अदालत में ये कह पहुंचे, ये कहने पहुंचे कि सबूत को चोरी करके दिखाया गया है। पत्रकारिता में सोर्स से सबूत लेना कोई आज की बात है, लेकिन पत्रकारों को ये कौन समझाए कि वो किस तरह से Arnab Goswami पर पिल पड़े हैं। ममता बनर्जी कह रही है कि उसके खिलाफ खबर दिखाई गई। कुछ दिन पहले आपको ध्यान होगा कि जब एनडीटीवी, एनडीटीवी चैनल पर नहीं, एनडीटीवी की कंपनी पर कार्रवाई हुई थी मनी लॉन्ड्रिंग में, तो पूरा प्रेस क्लब इन पत्रकारों ने भर दिया था। अभिव्यक्ति के आज़ादी पर हमला हो रहा है, दम घोटा जा रहा है। टुकड़े टुकड़े गैंग पर जब कार्रवाई हुई तो एनडीटीवी ने, रवीश कुमार ने अपने मुंह काले किए, पर्दे काले किए। लेकिन आज जब Arnab Goswami पर हमला हो रहा है, ममता बनर्जी से लेकर शशि थरूर तक उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा रहे हैं, तो बरखा दत्त ने ट्वीट किया है, this man has routinely transit journalist and even called for their trial and arrest. वो Arnab Goswami की गिरफ्तारी चाहती है। I won't see to tear for him facing criminal action for his dangerous communal and vile reportage. मतलब वो कह रही है कि उसके लिए मुझे कोई आंसू नहीं होगा, वो जो है क्रिमिनल, उस पर केस दर्ज होगा तो उसके डेंजरस कम्युनल और रिपोर्टिंग की वजह से। शशि थरूर की पत्नी की हत्या हुई और उसको एक्सपोज करने वाला डेंजरस हो गया। देखिए बरखा दत्त की सोच, उसकी पत्नी को एक्सपो की हत्या को एक्सपोज करने वाला कम्युनल हो गया। सागरिका घोष, राजदीप सरदेसाई की पत्नी और राजदीप अर्नब के सबसे बड़े आप जैसे प्रतिस्पर्धी हैं, उसकी पत्नी कहती है totally agree, has totally destroyed TV news in the dimension jealously of Rajdeep and Pranab. ये अब अपनी पत्नी के पति का गाथा लेके आ गई कि प्रणय राय एनडीटीवी वाले और राजदीप से ईर्ष्या के कारण उसने पूरी टेलीविज़न पत्रकारिता को बर्बाद कर दिया है। उसी तरह द प्रिंट है एक अखबार, शे-, शेखर गुप्ता, शेखर गुप्ता सबसे बड़े लुटियन जर्नलिस्ट हैं, उनके भी जो मीडिया हाउस से ट्वीट किया गया है कि इस पत्रकार ने सब कुछ ध्वस्त कर दिया, अर्नब को लेकर कहा गया है। बहुत सारे पत्रकार हैं जो अर्नब के पक्ष में भी आए हैं, लेकिन जो लुटियंस पत्रकार हैं, जिसको अर्नब बार बार कहते हैं लुटियंस पत्रकार, वो सब एकजुट हो गए हैं कि अर्नब पर कार्रवाई हो, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो, उसके खिलाफ। अब ये अभिव्यक्ति की आज़ादी का इनका जो ब्रिगेड है अब खामोश है, अब चाहता है कि पत्रकारों पे कार्रवाई हो, लेकिन यही प्रणब राय पे होगा तो यही कूद पड़ते हैं मुंह काला करने के लिए कि पत्रकारों पे कार्रवाई ना हो। इस तरह के दोगले दुयर्थी पत्रकारों ने पूरी मीडिया को एक तरह से कांग्रेस के हाथे बेच रखा था। अब वो एक्सपोज हो रहा है। द हिंदू का एन राम, आपने देखा कि द हिंदू के एन राम ने क्या किया, राफेल पर ऊपर के पेज को मोड़ा, नीचे के पेज को मोड़ा और बीच के एक पोर्शन को सिर्फ दिखाकर उसको किसी तरह का घोटाला साबित करना चाहा। इतनी गिरी हुई पत्रकारिता आज तक हमने तो नहीं देखी कि एक ही दस्तावेज में से दो पोर्शन छुपा के तीसरे पोर्शन को छाप दो। उसके बाद एन राम से जब पूछा गया तो उसने कहा मुझे किसी की सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। आज फिर वो एक और झूठ लेकर आया है और उसके झूठ पर राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये सारा वो नेक्सस है मीडिया, लुटियंस मीडिया का, जो मैं आपको बता रहा हूँ। आज वो फिर एक झूठ लेके आया है कि राफेल डील में से जो भ्रष्टाचार विरोध का एक क्लॉज था वो मोदी सरकार ने हटा दिया। आपको बता दूं कि ये जो राफेल डील पर मोदी सरकार बढ़ी है वो यूपीए की पॉलिसी को ही, जो इंटर गवर्नमेंट एग्रीमेंट था और जिसमें जो है ए के एंटनी तत्कालीन डिफेंस मिनिस्टर ने उसी ने ये सिग्नेचर किया था, उसी डील पर वो आगे बढ़ी है। लेकिन एन राम अपनी वफादारी जो है कांग्रेस के प्रति दिखाने के लिए सामने आ गए हैं। कई लोग कहेंगे कि एन राम ने तो बोफोर्स घोटाला खोला था कांग्रेस और राजीव गांधी के खिलाफ। जी नहीं, बोफोर्स घोटाला खोला था चित्रा सुब्रमण्यम ने, जो हिंदू की रिपोर्टर थी, और सारा श्रेय लिया एन राम ने। और जब चित्रा सुब्रमण्यम ने ऑब्जेक्शन किया तो एन राम ने उसको, गर्भवती थी तब चित्रा सुब्रमण्यम, उसको निकाल दिया और कांग्रेस के साथ डील कर ली आगे खबर न छापने की। चित्रा सुब्रमण्यम ने ट्वीट किया था, पुराना ट्वीट है, मैं बताता हूँ।
In times of responsibility in journalism, N Ram of the Hindu lied about his role in Bofors. वो साफ साफ झूठ बोल रहे हैं कि बोफोर्स को खोलने में, घोटाला खोलने में उनकी भूमिका थी। उन्होंने पूरा जो है ये झूठ बोला। जर्नलिज्म में कुछ तो जवाबदेही तय हो। चित्रा ने फिर एक ट्वीट किया इसी साल 2019 में पच्चीस अठारह जनवरी को, the Hindu stopped the Bofors investigation under direct order from the Congress party. A famous press conference was held in New Delhi. Everything is on film and tape, let's not forget that. ये जो जितनी अंग्रेजी मीडिया है, हिंदू है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, राजदीप हैं, सागरिका हैं, बरखा दत्त है, ये बरखा दत्त अभी मिशनरीज के पैसे से खड़े और कपिल सिब्बल के पैसे से खड़े हार्वेस्ट चैनल में पहुंची हुई है और ये निष्पक्ष पत्रकारिता का दावा करती है। ये करण थापर भ्रष्ट, महाभ्रष्ट, इन लोगों ने पूरी पत्रकारिता को बेचा है और आज वो चाहते हैं Arnab Goswami पर कार्रवाई हो। किस लिए? क्योंकि Arnab Goswami ने शशि थरूर को एक्सपोज किया है। किस लिए? क्योंकि Arnab Goswami ने ममता बनर्जी को शारदा चिटफंड मामले में एक्सपोज किया है। किस लिए? क्योंकि Arnab Goswami ने वाड्रा को, गांधी परिवार के दामाद वाड्रा को लैंड डील में एक्सपोज किया है। किस लिए? क्योंकि Arnab Goswami राहुल गांधी के लगातार झूठ को एक्सपोज कर रहे हैं, राफेल पे भी एक्सपोज किया है। इसलिए ये लोग जो लुटियंस मीडिया थी, लुटियंस पत्रकार हैं, जो कांग्रेस के पेरोल पे पत्रकार हैं, पेड पत्रकार हैं, पेटीकोटपत्रकार हैं, वो बौखलाए हैं और कह रहे हैं कि अर्नब को गिरफ्तार करो। सोचिए, पत्रकारिता और पत्रकारों का जो धर्म है उसको किस तरह से इन लोगों ने बेचा है। प्रणब राय पे कार्रवाई हो तो पत्रकारिता और अब खतरे में आ जाती है, अभिव्यक्ति की आज़ादी पर हमला हो जाता है। Arnab Goswami पे कार्रवाई हो तो कहते हैं इसको फांसी पर लटका दो, इसको गिरफ्तार करो। इन दोगले पत्रकारिता को, इन दोगले पत्रकारों को जवाब देने की ज़रूरत है और आपके पास, हमारे पास वो हथियार है, आपका mobile, YouTube channel, social media के अलग अलग प्लेटफॉर्म्स, इन्हें एक्सपोज कीजिए, इन्हें दौड़ाइए और इनके कहे को पूरी तरह से काटिए। ये सब झूठ फैला रहे हैं क्योंकि इनकी पूरी दुकानदारी चौपट हो गई है इन पाँच सालों में। इनका दरबारी कल्चर ख़त्म हो चुका है और इनके माँ आका माई बाप राहुल गांधी, सोनिया गांधी, गांधी परिवार जमानत पर हैं, अदालत के चक्कर काट रहे हैं। इन सब का पैसा, इन सब का की सुविधाएं, इन सब की जो सत्ता लोलुपता, हथियार की डीलिंग सब इनकी छिन चुकी है। इन सबको एक्सपोज करने की ज़रूरत है। धन्यवाद।